हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे आज के रेसिपी वीडियो पे। आज हम आपको बनाकर दिखाएंगे कटहल का पोस्ता। आज के पहले शायद आपने इस रेसिपी को कभी नहीं बनाया होगा, पर यकीन कीजिए और बनाकर देखिए, बहुत ही बढ़िया रेसिपी है और कम मसालों से तैयार हो जाती है। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हम कटहल को पानी में डालेंगे। यहाँ पर हमने लगभग एक लीटर पानी लिया है और इसमें हम डाल रहे हैं 500 ग्राम छोटे टुकड़ों में कटे हुए कटहल। गैस को हमने ऑन कर रखा है। अब इसमें थोड़ा सा नमक डालकर मिला देंगे और कटहल को हम कवर करके पकाएंगे पूरे 15 मिनट तक। आप इसे कुकर में भी पका सकते हैं। अगर आपको कुकर में पकाना है तो एक सीटी तक पका लें, ये परफेक्टली 70 से 80% तक पक जाएंगे। तो जब तक हमारे कटहल कढ़ाई में पक रहे हैं तब तक पोस्ते का पेस्ट तैयार करके रख लेते हैं। इस ग्राइंडर के जार पे हम ले रहे हैं 50 ग्राम्स पॉपी सीड्स, जिसे हम लोग पोस्ता या खसखस कहते हैं। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसका पेस्ट बनाकर रख लेंगे। तो अब हमारा पोस्ते का पेस्ट तैयार हो चुका है। तो चलिए अब ओपन करते हैं कढ़ाई को। 15 मिनट के बाद इसके कवर को ओपन करेंगे और सारे कटहल को पानी में से निकाल कर अलग रखेंगे। कटहल को निकाल कर कढ़ाई थोड़ा सा साफ़ कर लिया है और एक बड़े चम्मच सरसों तेल को यूज़ कर रहे हैं। तेल के गर्म होने पर इसमें हम दो मीडियम साइज़ के आलू डाल रहे हैं। आलू को भी हमने छोटे टुकड़ों में ही कट किया है और अब इसे मीडियम आंच पर फ्राई करेंगे। तीन से चार मिनट हम इसे फ्राई कर लेंगे, जिससे आलू जो है वो अच्छी तरह से फ्राई होकर पक जाएंगे। अब आलू हमारे फ्राई हो चुके हैं, थोड़ा सा कम ही पकाया है मैंने आलू को। अब इसमें बॉईल किए हुए कटहल को डालेंगे और दो तीन मिनट आलू के साथ में कटहल को फ्राई करेंगे। कटहल और आलू दोनों ही अच्छे से तेल पर फ्राई हो चुके हैं। अब इसे भी निकाल लेते हैं हम कढ़ाई में से और फिर हम आगे का प्रोसेस करेंगे। अब इस कढ़ाई पे हम दो चम्मच सरसों तेल को डालेंगे। तेल के गर्म होने पर इसमें हम कुछ मसाले डाल रहे हैं, जिसमें हमारा है सौंफ, अजवाइन, मेथी, काला जीरा और सरसों। इसे हमने बस थोड़ा-थोड़ा मात्रा में लिया है और इसे आम भाषा में हम लोग पाँच फोरन भी कहते हैं। इसे हम गर्म तेल पर डालेंगे।
आधी छोटी चम्मच से भी कम बस थोड़ी सी मात्रा में जीरा डालेंगे, एक सूखी लाल मिर्च, तेज़पत्ता और चार से पाँच कटी हुई हरी मिर्च। तीखा आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। अब ये मसाले जो हैं वो तेल पर चटक चुके हैं, तो इस पर हम दो मीडियम साइज़ के पतले कटे हुए प्याज को डालेंगे और प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने तक पका लेंगे। अब हमारे प्याज बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुके हैं, तो अब इसमें हम दो मीडियम आकार के कटे हुए टमाटर को डालेंगे। साथ में एक छोटी चम्मच या अपने स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे इसमें। और बस दो तीन मिनट इसे प्याज के साथ में हम पका लेंगे। अब आप देख सकते हैं प्याज और टमाटर दोनों ही अच्छे से पक चुकी हैं। तो इसके साथ हम फ्राई किए हुए कटहल और आलू को डालेंगे। इन मसालों के साथ में मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब इसमें हम डालेंगे एक गिलास पानी। पानी को भी मिक्स करेंगे और अब इसे कवर करके हम तीन से चार मिनट पकने के लिए छोड़ देंगे। तीन चार मिनट के बाद कवर को ओपन करेंगे। गैस को बंद कर लेना है और थोड़ा-थोड़ा चम्मच से चलाते हुए दस से पंद्रह मिनट इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए, मतलब जब आप देखेंगे इसके ऊपर भाप आना बंद हो चुका है, तब इसमें पोस्ते के पेस्ट को डालेंगे और चम्मच से मिला लेना है। अब हमारी कटहल पोस्ते की रेसिपी तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।